लंग्स यानी फेफड़े हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है। यह हमारे शरीर में ऑक्सीजन के संचार, रक्त को शुद्ध करने साथ ही हमारे द्वारा ली जाने वाली सांस को फिल्टर करने का काम करते हैं। यह रक्त से कार्बन डाइऑक्साइड के एब्जॉर्प्शन और उसे बाहर छोड़ने में अहम भूमिका निभाते हैं। लेकिन इन दिनों खराब वातावरण, प्रदूषण, हवा में मौजूद धूल मिट्टी और हानिकारक कणों के चलते जिस हवा में हम सांस ले रहे हैं वह हमारे लंग्स के लिए बहुत नुकसानदायक है। यह हमारे लंग्स के कार्य को प्रभावित करती है और उन्हें नुकसान पहुंचता है। दूषित हवा में इन्फेक्शन के पार्टिकल भी मौजूद होते हैं, जिससे यह आपको इन्फेक्शन के प्रति अधिक सेंसिटिव बनाती है। यही कारण है कि इन दिनों लोगों में सांस संबंधी समस्याएं जैसे asthma बहुत आम हो गई है। जब सांस के द्वारा आप हवा में मौजूद किसी इन्फेक्शन या हार्मफुल पार्टिकल्स को भीतर लेते हैं तो इससे सबसे आपसे पहले आपके लंग्स प्रभावित होते हैं। Lungs Me Infection की समस्या होना बहुत आम है, जिसके कारण लोगों कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। लेकिन Lungs Me Infection लंबे समय आपके संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बहुत नुकसानदायक साबित हो सकता है। यह आपके लंग्स को कमजोर बनाता है और सांस संबंधी समस्याओं का कारण बनता है। बहुत से लोग अक्सर पूछते हैं कि Lungs Me Infection का पता कैसे लगाया जा सकता है या इसकी शुरुआत के बारे में हम कैसे जान सकते हैं। डॉक्टर के अनुसार लंग्स में संक्रमण होने पर आपको कई संकेत और लक्षण देखने को मिल सकते हैं। pneumonia भी लंग्स का एक इन्फेक्शन है जिसमें आपको कई तरह की समस्याएं देखने को मिलती हैं। इस वीडियो में हम आपको Lungs Me Infection के 8 लक्षण और बचाव के उपाय बता रहे हैं। Lungs Me Infection Ke Lakshan: खांसी के साथ बलगम और खून की समस्या, सांस ले में दिक्कत महसूस होना और सीने में भी दर्द। वयस्क लोगों में कई बार भ्रम की स्थिति पैदा हो सकती है। ठंड लगती है, पसीना अधिक आता है। कुछ लोगों में बुखार की समस्या भी देखने को मिलती है। शरीर का तापमान सामान्य से कम रहता है, खासकर अधिक उम्र वाले लोगों में। उल्टी दस्त जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं, साथ जी मिचलाता है। छोटी-छोटी और सामान्य गतिविधियों के दौरान जल्दी सांस फूलना या करने में असमर्थता। हालांकि छोटे बच्चों में Lungs Me Infection के लक्षण आमतौर पर जल्दी देखने को नहीं मिलते हैं। उनमें आमतौर पर सिर्फ बुखार, खांसी, उल्टी दस्त जैसी समस्याएं ही देखने को मिलती हैं।
उनमें ऊर्जा कम देखने को मिलती है, साथ सांस लेने और कुछ भी खाने में भी परेशानी होती है। अगर आप उपरोक्त लक्षणों का अनुभव करते हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, जिससे कि वह इसके सही कारणों का पता लगा सकते हैं और आपको सही उपचार प्रदान कर सकें। आमतौर पर डॉक्टर आपको इसके इलाज के लिए कुछ दवाएं लेने और सावधानियां बरतने की सलाह देते हैं। Thank you.